आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि NEET के थ्रू किस किस कोर्स में आप सभी एडमिशन ले सकते हैं। सेकेंड पॉइंट, इंडिया में total government M B B S seats कितने हैं। थर्ड पॉइंट, दो हज़ार इक्कीस यानी इस ईयर में कितने एमबीबीएस सीट गवर्नमेंट का इंक्रीजमेंट होने वाला है। इन सभी मुद्दे पर बात करने वाले हैं। शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, प्रत्येक स्टेट्स का अपडेट यहाँ पे आप सभी को मिलेगा। तो सबसे पहले आप सभी को बता दूं कि NEET के through M B B S, B D S, B M S, B H M S, B U M S, B S M S और वेटनरी में एडमिशन होगा, ये कंपलसरी है। और एन टी ए ने यह भी ऑफिशियली जारी करके बताया कि अगर कोई भी सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को बी एस सी नर्सिंग में NEET रिजल्ट का डेटा यूज करके अगर एडमिशन लेना चाहती है ले सकती है, लेकिन उसका प्रॉपर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, नॉर्म्स है, गाइडलाइन है और पॉलिसी है, इसको अगर फॉलो कर रहा है तो आई बस में तो बी एस सी नर्सिंग में भी एडमिशन ले सकते हैं। अब बात करते हैं सेकेंड कि total M B B S government seat कितना है। तो total forty one thousand three hundred eighty eight government M B B S seats है। थर्ड, इस बार कितने Seats Increase हो सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को बता दूं, दो हज़ार उन्नीस में टोटल गवर्नमेंट और प्राइवेट एमबीबीएस सीट्स में आठ हज़ार इंक्रीजमेंट हुआ था और सिर्फ गवर्नमेंट जो है अप्रोक्सीमेटली चार हज़ार सिर्फ गवर्नमेंट सीट्स थे। लेकिन वही बात करते हैं दो हज़ार बीस में बहुत कम सीट का इंक्रीजमेंट किया गया था, बहुत ही कम सीट का। रीजन यह है कोविड की वजह से। लेकिन मैं आप सभी को बता दूं कि दो हज़ार इक्कीस में minimum eight to nine thousand seats का इंक्रीजमेंट होने वाला है। कुछ नए कॉलेज का भी परमिशन मिलने वाला है, वो जैसे लिस्ट जारी होता है मैं आप सभी को बता दूंगा। इस बार कुछ नए Medical कॉलेज भी स्टार्ट होने वाले हैं। आई बस में तो आठ से नौ हज़ार सीट्स का भी इंक्रीजमेंट होगा गवर्नमेंट और प्राइवेट मिलके। तो फ्रेंड बहुत ज़्यादा होते हैं। और इसमें अगर बात करते हैं कि गवर्नमेंट के बारे में तो कम से कम four thousand to four thousand five hundred तक ये सीट इंक्रीज हो सकता है और आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। तो मैं ये सजेस्ट करूंगा फ्रेंड कि, और मैं बता दूं Aiims का जो कट ऑफ है आप बिलीव नहीं करेंगे, बहुत कम गया है दो हज़ार बीस में, कुछ स्टेट्स के कंपेयर में भी लो गया है। जनरल ओ बी सी में अप्रोक्सीमेटली छह सौ दस सिक्स टेन मार्क्स पे सिलेक्शन हुआ है। आप सभी बहुत सरप्राइज होंगे। खैर अगर आप सभी कहिएगा तो मैं बता दूंगा कट ऑफ के बारे में। तो जो मैं मुझे बताना था मैंने आप सभी को बता दिया। अब के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for.